नमस्ते दोस्तों, जेके नाउ पर आप सबका स्वागत है। आज फिर एक नए मेहमान के साथ एक नए विषय पर चर्चा करने के लिए मैं वीरेंद्र सिंह चौहान आपके बीच में हाजिर हूं। आज के हमारे मेहमान आ, किसी परिचय के मोहताज नहीं हैं। दिल्ली की सियासत में बड़ा चेहरा, दिल्ली की सरकार में मंत्री रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी के नेता श्री Kapil Mishra. श्री Kapil Mishra, स्वागत है आपका।
नमस्ते। Thank you Virendra ji, thank you, नमस्कार।
मिश्रा जी, दो भगवा वेशधारी साधुओं की महाराष्ट्र के पालघर में निर्ममता से हत्या हो जाती है, अमानवीय ढंग से उन्हें मौत के घाट उतार दिया जाता है। ये जो दिल दहलाने वाली घटना है, इसका एक और दर्दनाक आयाम है, और वो यह कि मौके पर पुलिस मौजूद है, जिन पर हमला होता है भीड़ के द्वारा, जिन साधुओं की हत्या होती है, वे अपने बचाव में पुलिस की तरफ बढ़ते हैं, पुलिस की तरफ इस उम्मीद से स्वाभाविक रूप से देखते हैं कि पुलिस उनका बचाव करेगी। लेकिन समय के साथ ये बात और उजागर होती है कि जिस पुलिस की तरफ वे दो भगवा वेशधारी साधु और उनका चालक मदद की मदद के लिए देख रहे थे, जिस पुलिस की तरफ, जिसकी तरफ बढ़ रहे थे, हाथ बढ़ा रहे थे, वही पुलिस उनकी बाह पकड़ करके अपनी बाह छुड़वा करके उस हत्यारी भीड़ के हवाले उनको कर देती है जो उनकी नृशंस हत्या कर देती है। पूरा देश सदमे में है। ये किस तरह की घटना हो गई भारतवर्ष में? इस घटना को जिसने बहुत सारे सवाल खड़े कर दिए हैं कि ये माहौल किस तरह का बन रहा है, जिस देश में साधुओं के प्रति स्वाभाविक रूप से सम्मान का भाव है, समाज का कोई वर्ग हो, भगवे वेश को देखते ही नतमस्तक होने की जहां परंपरा है, वहां भीड़ इस तरह का व्यवहार आखिर कैसे कर सकती है? फिर पुलिस का व्यवहार ऐसा कैसे हो सकता है? और उसके तीसरा एक और व्यवहार जिस पर हम आज की इस पंचायत में, इस चर्चा में, इस चौपाल और बैठक में चर्चा करेंगे, वो ये कि इस देश का मीडिया जो इस तरह की घटनाओं पर, ये तो अपने आप में अपने किस्म की घटना अलग ही तरह की है, लेकिन ऐसी किसी भी घटना पर इससे पूर्व और तरह का रवैया अपनाता रहा है। इस देश का मीडिया, मुख्य धारा का मीडिया अपने आप को जो कहलाता है या कहता है, वह मीडिया अपेक्षाकृत मौन धारण किए हुए दिखाई दिया। ऐसा आखिर क्यों हुआ? इन तमाम सवालों पर और इससे जुड़े और सवालों पर हम आपसे चर्चा करेंगे। आप बेबाक राय के लिए, राय देने के लिए जाने जाते हैं। कपिल जी, इस घटना को आप कैसे देखते हैं?
सबसे पहले तो वीरेंद्र जी मैं ये कहना चाहूंगा कि वो सत्तर वर्ष के साधु कल्पवृक्ष गिरी जी, उनके साथी सुशील जी और उनके ड्राइवर, उनका वीडियो इस देश में और दुनिया में जिसने भी देखा होगा, मुझे लगता है पूरे जीवन भर आंखों से और दिल से वो दृश्य भुलाए नहीं जा पाएंगे।
जी,
ऐसा कोई व्यक्ति शायद ही होगा जिसके दिल में जरा सी भी संवेदना है और वो वीडियो देख के उसकी आंखों में आंसू नहीं आए होंगे। ये दृश्य बहुत ही भयावह थे और उनका बिल्कुल सही कहा आपने, सबसे दर्दनाक पक्ष ये था कि जिस खाकी वर्दी, जिस पुलिस से रक्षा की आशा लेके वो खड़े थे, जिसका वो हाथ थाम रहे थे कि शायद बचा लेगी, वो किस प्रकार से हाथ छुटाती हुई दिख रही थी, वो बहुत ही दर्दनाक पहलू था। सबसे पहले कोई भी चर्चा करने से पहले मैं हृदय से श्रद्धांजलि व्यक्त करना चाहता हूं उन तीनों पुण्य आत्माओं को जिनकी मॉब लिंचिंग करके भीड़ के द्वारा क्रूरता पूर्वक निर्ममता से पुलिस की आंखों के सामने हत्या कर दी गई। बहुत ही भयावह भयावह दृश्य, बहुत ही दर्दनाक दृश्य। और ईश्वर से ये प्रार्थना है कि इस देश में किसी भी व्यक्ति को, किसी के भी साथ, चाहे वो किसी भी धर्म का हो, किसी भी मान्यता को मानने वाला हो, किसी के भी साथ ऐसा कभी ना हो इस देश में, क्योंकि इसी इन्हीं इन्हीं भरोसे पर ये सभी सभी संस्थाएं और देश और लोकतंत्र टिका होता है कि जिनके ऊपर जिम्मेदारी है वो अपना काम पूरा करेंगे। तो बहुत ही भयावह दृश्य थे, लेकिन मुझे ये लगता है कि इन सब पे चर्चा जब हम करें तो चर्चा बहुत सारे मुद्दों की होगी।
जी,
आपने बिल्कुल ठीक कहा, मीडिया का मौन जो कि हमारा आज का विषय भी है, उसके ऊपर भी चर्चा जरूर होगी।
जी,
उस दिन की घटना क्या हुई, किस प्रकार की जानकारी अभी तक सामने आई है, उसके बारे में भी हमें बात जरूर करनी चाहिए। उस घटना से पहले पालघर से किस प्रकार की खबरें आती हैं, पालघर किन प्रकार की घटनाओं के लिए, किन प्रकार की बातों के लिए जाना जाने लगा है पिछले कुछ वर्षों में, वो भी मुझे लगता है कि हम लोगों को जानना और समझना बहुत आवश्यक रहेगा।
जी, वो भी वो भी उस पर भी पूरे देश को, जी, देश भर को उसको जानने की आवश्यकता है। मैं उस अगर एक क्रम से चलें, पालघर में संतों की निर्मम हत्या भीड़ द्वारा हो जाती है, मॉब लिंचिंग हो जाती है, उसके बाद किसको कैसी प्रतिक्रिया करनी थी, किसका कैसा उस पर रिएक्शन था, ये अपने आप में अध्ययन का, समझने का, चर्चा और विमर्श का विषय है।
जी।
पुलिस, महाराष्ट्र की पुलिस, उद्धव ठाकरे की पुलिस, उसका व्यवहार कैसा था, उसको लेकर क्या तथ्य अब तक सामने आए हैं, सतह पर आए हैं?
देखिए, सबसे बड़ी बात कि कोई भी घटना अगर होती है तो उस पर सबसे पहली जानकारी हमें मीडिया के माध्यम से मिलती है।
जी।
और अगर मैं ठीक से याद कर पा रहा हूं तो लगातार दो दिन तक पूरे मीडिया ने केवल एक ही खबर दिखाई। वो खबर ये थी कि अफवाह में चोरों को पत्थर मार मार के भीड़ ने मार दिया है। उनका कोई परिचय नहीं दिया जा रहा था, उनका नाम नहीं बताया जा रहा था और केवल पांच या दस सेकंड की एक खबर लगभग हर चैनल में और एक छोटी सी कॉलम की खबर देश के हर अखबार में दिखाई जा रही थी कि चोरों को भीड़ ने पत्थर से मार मार के पीट पीट के हत्या कर दी।
और ऑब्वियसली ये पुलिस का वर्जन होगा, ये पुलिस का वर्जन ही होगा।
इस खबर के मायने तब मैं आपको बताता हूं जो मैंने जो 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 देखा मीडिया के माध्यम से, लेकिन जब सोशल मीडिया में एक वीडियो आता है दो दिन के बाद, इस वीडियो के आने से पहले पुलिस का बयान भी यही आ रहा था लगभग सभी मीडिया चैनल्स में कि जब पुलिस वहां पर पहुंची तो इन लोगों की भीड़ ने हत्या कर दी थी।
जी। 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 जी।
यानी पुलिस ने दो दिन तक घटना के सत्य को मीडिया से भी छुपाया, देश से भी छुपाया और एक प्रकार से पुलिस की लगातार ये कोशिश थी कि केवल चोरों की भीड़ ने हत्या कर दी है मार मार के, यही एक खबर चले और ये खबर कहीं चल के खत्म हो जाएगी, क्योंकि बहुत ज्यादा ये खबर नोटिस नहीं की जाएगी कोरोना के दौर में। जब दो दिन के बाद सोशल मीडिया पे एक वीडियो आता है, उस वीडियो में ये दिखता है कि पुलिस अपने हाथ से भीड़ के हवाले कर रही है साधुओं को, पुलिस की आंखों के सामने ये सब कुछ हो रहा है, पुलिस के सामने गाड़ी पे ऊपर पत्थर फेंके जा रहे हैं, पुलिस मूक दर्शक बनकर ही नहीं खड़ी हुई है, पुलिस एक तरह से हाथ छुटा के पल्ला झाड़ के वहां से घटना से हटने की कोशिश कर रही है। पुलिस के द्वारा लाठीचार्ज, हवा में गोली चलाना, रोकने की कोशिश, इस प्रकार का कोई दृश्य वहां पे दिखाई नहीं दे रहा है। उसके बाद से मीडिया में, सोशल मीडिया में वीडियो आने के बाद मीडिया में आता है और उसके बाद पुलिस का बयान आता है कि हाँ इस प्रकार का कुछ हुआ है, हम जांच कर रहे हैं। तो ये जो दो या तीन दिन तक की चुप्पी थी, ये बहुत सारे सवाल पैदा करती है।
जी।
ये सवाल पैदा करती है कि सच को छुपाने की कोशिश की जा रही थी। मीडिया के द्वारा भी सच जानने की कोशिश तब तक नहीं की गई दो दिन तक, जब तक कि सोशल मीडिया में वीडियो नहीं आ गया।
घटना जी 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 कपिल जी पूरा करें आप बात।
उसके बाद जी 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 आप बोलिए। जी जी बताइए।
मैं मैं सिर्फ मेरे मन में प्रश्न ये उठता है कि पुलिस जो कि मौके पर थी उसके इस व्यवहार का जो उसने किया कि वो पुल, उस भीड़ के आगे नतमस्तक हो जाती है, फिर घटना की सच्चाई को छिपाने की कोशिश करती है, उस इस सब की वजह को लेकर जब हम हम थोड़ा सा पड़ताल करना शुरू करते हैं तो यूं लगता है कि कहीं ना कहीं कोई राजनीतिक मैनिपुलेशन हो रही थी। उद्धव ठाकरे Shiv Sena के मुखिया, उन वे तो उनके पिता स्वर्गीय बाला साहब ठाकरे, वे तो भगवा से उनकी पहचान थी।
बाला साहब के बेटे जिस प्रदेश के मुखिया हैं, मुख्यमंत्री हैं, वहां पर संतों के साथ ऐसा व्यवहार हो और फिर उस घटना को ढांपने की कोशिश हो, इसमें आपको कहीं ये उद्धव भी उलझे हुए, फंसे हुए, घिरे हुए, दबे हुए महसूस होते हैं क्या, या किसी साजिश का हिस्सा बन गए प्रतीत होते हैं?
देखिए, बाला साहब ठाकरे जी, उनकी विचारधारा, उनका ऐसे मामलों पे रवैया, वो सरकार में नहीं भी होते, Shiv Sena विपक्ष में होती और आदरणीय बाला साहब जी होते, तो मुझे लगता है कि पालघर में या महाराष्ट्र में इस प्रकार की घटना तब भी नहीं हो सकती थी अगर वो विपक्ष में भी होते तो।
जी। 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 जी।
सरकार में होते हुए तो होना असंभव था।
जी।
लेकिन उस पक्ष पे अगर हम थोड़ी देर के बाद भी जाएं तो मेरा यह मानना है कि एक मुख्यमंत्री के तौर पर वो किसी भी पार्टी का मुख्यमंत्री हो, किसी भी विचारधारा को मानने वाला व्यक्ति हो, पहले दिन मीडिया के सामने आना और पहले दिन आकर के ये घोषणा कर देना कि वहां पर जो घटना हुई है वो केवल गलतफहमी के कारण हुई है, और सरकार के मुखिया के द्वारा पुलिस को, हत्यारों को, हत्या के पीछे के जो माहौल है उसको एक तरह से क्लीन चिट पहले दिन मीडिया पे आकर देना, ये बहुत बड़े सवाल पैदा करता है।
जी। जी।
ऐसा कौन सा कारण था कि जांच पूरी होने से पहले आदरणीय मुख्यमंत्री महोदय क्लीन चिट दे रहे हैं? मुख्यमंत्री महोदय एक तरह से कंक्लूजन कर रहे हैं कि हत्या तो गलतफहमी से हुई है। ये बयान जब मुख्यमंत्री का आ जाता है, उसके बाद राज्य सरकार की कोई भी जांच एजेंसी मुख्यमंत्री के बयान के विपरीत कोई जांच करके देगी, कोई निष्कर्ष निकाल के देगी, कोई सबूत ला के देगी, ऐसा होना बहुत मुश्किल है, ऐसा होना लगभग असंभव है। मुझे लगता है कि एक राज्य सरकार के मुखिया के नाते पहले दिन जो मैसेज दिया गया, पहले दिन मतलब वीडियो आने के बाद तीसरे दिन, पहले दिन तो कोई रिएक्शन ही नहीं था, जो मैसेज दिया गया क्लीन चिट देने का, जो मैसेज कोशिश की गई एक तरह से कि इसके ऊपर सवाल ना पूछे जाए, इसके ऊपर कोई जिक्र ना किया जाए, वो मैसेजिंग गलत थी।
जी।
वो मैसेजिंग एक तरह से सभी सरकारी एजेंसीज के पास ये संदेश दिया गया कि मुख्यमंत्री ने कंक्लूड कर दी है जांच, अब जो भी जांच होगी उसका कंक्लूजन मुख्यमंत्री के बयान के विपरीत कैसे आएगा किसी भी राज्य में। ये ये सबसे बड़ी चिंता की बात है। मुझे लगता है जो भी लोग इस पूरे मामले को देख रहे हैं या राज्य व्यवस्थाओं को देखते हैं, उनके मन में सबसे बड़ा सवाल यही है कि मुख्यमंत्री महोदय को जांच एजेंसियों को दिशा, किस प्रकार की दिशा की तरफ जांच जानी चाहिए, वो बोलने का अधिकार नहीं था, वो नहीं करना चाहिए था, वो सबसे सबसे बड़ी गलती है।
तो आ, इस, इस,
और इससे बड़ा सवाल अगर हम उस दिन, जी बोलिए,
इस स्थिति में मैं बहुत एक छोटी सी टिप्पणी के बाद आप अपना विषय जो आप जिस तरह कह रहे थे उसको प्रवाह में आप रखते चलें। जब मुख्यमंत्री ने एक स्टैंड ले लिया हो और वो स्टैंड प्रथम दृष्टया बिल्कुल सवालों के दायरे में आता हो, संदेह खड़े करता हो, उस सूरत में क्या ये मांग करना वाजिब नहीं हो जाता कि इस सारी घटना की जांच वो किसी राज्य से बाहर की एजेंसी के हाथों होनी चाहिए?
देखिए, बिल्कुल एक निष्पक्ष जांच आवश्यक है, ऐसी जांच जिस पर कोई भी प्रभाव ना डाल पाए। और अभी तक ऐसा स्पष्ट दिख रहा है कि राज्य की जो सरकार है वो कहीं ना कहीं दबाव में है। दबाव में है कि इस मुद्दे पे चर्चा ना हो, दबाव में है कि सवाल ना उठाए जाएं, दबाव में है कि कोई भी अगर सवाल उठाए तो उस पर तुरंत कानून की कार्रवाई के द्वारा दबाने की कोशिश की जाए, जो कि हमने रिपब्लिक टीवी के अर्नब के मामले में देखा।
जी।
रिपब्लिक टीवी ने कोई इस घटना की जांच नहीं करी है, कोई इन्वेस्टिगेशन की हो मीडिया के नाते, कोई वहां लोकल इलाके में जाकर कोई घटना की जानकारी दी हो, ऐसा भी नहीं किया। केवल रिपब्लिक टीवी के एक एडिटर ने एक बयान दिया सोनिया गांधी जी की चुप्पी के ऊपर। लेकिन जिस प्रकार से अर्नब को, अर्नब के ऊपर एफआईआर होती है, और केवल एफआईआर नहीं होती है, 200 जगह एफआईआर होती है। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री का खुद का बयान आता है कि इनको गिरफ्तार किया जाना चाहिए, राजस्थान के मुख्यमंत्री का बयान आता है कि इनको गिरफ्तार किया जाना चाहिए, और उसके बाद मुंबई की पुलिस सुप्रीम कोर्ट के ये कहने के बावजूद कि दो हफ्ते तक कोई भी दंडात्मक कार्रवाई नहीं होनी चाहिए, उसके बावजूद भी पूछताछ के बहाने 12 घंटे तक बैठा के रखती है। ये ये बताता है कि राज्य की सरकार दबाव में है, राजनीतिक दबाव में है, कांग्रेस पार्टी की टॉप लीडरशिप का दबाव है, क्योंकि उनके खुद के मुख्यमंत्रियों के द्वारा बयान दिलवाए जा रहे हैं। और उसके बाद आप अगर एक पत्रकार जिसने केवल चुप्पी पे सवाल उठाया है, अभी तो घटना की तह तक गए ही नहीं है, उनके ऊपर इस प्रकार की कार्रवाई की जाती है। और अगर मैं सही हूं तो आज भी मुंबई पुलिस ने रिपब्लिक टीवी के जो सीएफओ है सुब्रमण्यम, उनको भी सुबह से थाने में बिठा के रखा हुआ है।
जी। हम्म हम्म हम्म।
तो ऐसा लगता है कि राज्य की सरकार की जो मशीनरी है वो पालघर की घटना के ऊपर सवाल उठाने वाले व्यक्तियों पर दबाव डालने की कोशिश कर रही है, जो कि ठीक नहीं है।
बहुत सारे मित्र जो इस
मेरा ये मानना है, मैं एक चीज और कहना चाहता हूं इसमें कि मेरा ये मानना है कि मीडिया के नाते अभी रिपब्लिक टीवी ने भी अपनी जिम्मेदारी को पूरा नहीं किया है।
जी।
जो जमीन पे इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए है पालघर की घटना से पहले के माहौल की, पालघर की जमीनी सच्चाई की, पालघर को चलाने वाली ताकतों की, वो अभी मीडिया में शायद जी टीवी ने थोड़ी बहुत की है, उसके अलावा और किसी चैनल में वो भी अभी देखने को नहीं मिला है।
हम्म हम्म।
लेकिन आपकी बात बिल्कुल ठीक है कि सरकार दबाव में दिख रही है, सरकार किसी तरह से इस मामले पे चर्चा ना हो इसमें दिख रही है, और सरकार इसकी दिशा जो है जांच की वो एक ही पर्टिकुलर दिशा में जाके जल्दी से खत्म हो जाए, बड़े सवाल ना उठाए जाएं, इसके दबाव में उद्धव ठाकरे जी की राज्य सरकार स्पष्ट दिखाई दे रही है।
बहुत सारे मित्र जो इस समय सोशल मीडिया पर, फेसबुक पर आपको देख रहे हैं, आपकी टिप्पणियों को सुन रहे हैं, वे वही सवाल जो आपके हमारे मनों में यूं कहिए कि छलांगे लगा रहा है उस घटना के बाद के दिन से, उन सवालों को बार बार पूछ रहे हैं कपिल जी। लोग कह रहे हैं कि क्या भगवा पहनना इस देश में अपराध हो गया, और अर्नब की गलती क्या थी? अर्नब ने केवल चुप्पी पर सवाल किया था, ऐसा क्या अपराध हो गया अर्नब से? तो ये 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 स्थितियां क्यों बन रही हैं?
देखिए, मैं तो हिंदुस्तान में एक सत्तर वर्ष का बुजुर्ग व्यक्ति जो कि भगवा धारण करके निकला हो और उसको भीड़ चोर समझ ले, उसको भीड़ पत्थरों से कुचल कुचल के मारने लग जाए, लाठियों से मारने लग जाए, ये ये कहाँ पे हम लोग आ चुके हैं?
जी।
इस देश के कुछ हिस्से आज ऐसे कैसे बन गए हैं कि भगवाधारी को चोर समझ के भीड़ मारने लग रही है और भीड़ में से एक भी व्यक्ति आकर हाथ रोकने की कोशिश नहीं कर रहा कि ये तो साधु है, देखो इसने भगवा पहना है, इसको क्यों मार रहे हो? मेरे को ये लगता है कि आज पालघर ऐसा क्यों बना, ये समझना बहुत जरूरी है। पिछले कुछ दिनों से, कुछ वर्षों से पालघर से जो खबरें आ रही हैं, किस प्रकार से वामपंथी संगठन वहां पर एक्टिव हैं, लेफ्ट आइडियोलॉजी वहां की जो होली आदिवासी जनता है उसको बार बार लगातार ये सिखा रही है कि तुम हिंदू नहीं हो, तुम हिंदू नहीं हो, तुम हिंदू नहीं हो, तुम हिंदू नहीं हो। यहाँ तक कि इस घटना के बाद जो वायर, द वायर न्यूज है, उन्होंने जो अपनी न्यूज लिखी उसमें उन्होंने लिखा कि ये नॉन हिंदू ट्राइबल्स की हत्या कर दी गई है, यानी हिंदू समाज के भगवाधारी साधुओं को नॉन हिंदू कह के न्यूज में लिखने की हिम्मत तक, बेशर्मी, ये भी इस देश की कुछ न्यूज एजेंसी करने लग गई हैं।
जी।
ये है वो जड़ जहां से भगवा के प्रति नफरत पैदा होना, भगवा पहनने वाले को मार दो किसी भी किसी भी कारण से, वो ये ये साधु किसी भी जगह पर भगवा पहने हुए सत्तर वर्ष के एक व्यक्ति को कोई कोई मारता चला जाए पत्थरों से और वहां बैठी भीड़ इस प्रकार से उन्मादी हो जाए, ये बहुत सारे सवाल पैदा करता है। इसीलिए मेरे को ये लगता है कि पालघर में इससे पहले क्या चल रहा था, किस प्रकार के संगठन वहां पर एक्टिव हैं, किस प्रकार की ताकतें वहां पर एक्टिव हैं, किस प्रकार की खबरें वहां पर, चाहे वो धर्म परिवर्तन की खबरें हों, चाहे वो नक्सली आइडियोलॉजी को सपोर्ट करने वाले संगठनों की खबरें हों, या वहां पे वामपंथ का वो क्रूर चेहरा जो भोले आदिवासियों को ये तक कह रहा है कि ये संविधान तुम्हारा नहीं है, ये धर्म तुम्हारा नहीं है, ये पहचान तुम्हारी नहीं है। और कई पालघर के आसपास के इलाकों से तो ये तक खबरें आती हैं कि कुछ इलाकों में बोर्ड तक लगा दिए गए हैं और वहां पर अपना खुद का कानून चलाने तक की कोशिश कुछ लोगों ने कुछ समय पहले की थी। तो वो जो स्थिति है पालघर की, और देश के कई इलाकों में ऐसी करने की कोशिश वामपंथियों ने, नक्सलवादियों ने की है। मेरे को लगता है कि पालघर की नफरत, पालघर का उन्माद, पालघर में जो निर्ममता से हत्या हुई है, उसकी अगर हम जड़ों में जाने की कोशिश करेंगे, केवल घटना को घटना की तरह ना देखकर उसकी जड़ों में, उस उस सामाजिक परिवर्तन में जो एक साधु को, वृद्ध साधु को मारने से पहले सोचती नहीं है, उसकी जड़ों में जाने की कोशिश करेंगे तो वहां पे वामपंथ का जहर नजर आएगा।
लेफ्ट आइडियोलॉजी का जहर नजर आएगा, धर्म परिवर्तन करने की कुत्सित कोशिशें नजर आएंगी और उन जड़ों में जाना जरूरी है जिससे कि कोई दूसरा पालघर इस देश में कभी ना बन पाए।
कपिल जी, हमारे जो मित्र सोशल मीडिया पर, Facebook पर देख रहे हैं, वे पूछ रहे हैं कि कपिल जी, छोटी सी कोई घटना हो जाती है, देश का मीडिया उस पर बहुत बड़ा हल्ला करता हुआ दिखाई देता है। डिस्प्रोपोर्शनेटली छोटी-छोटी घटनाओं को उठाने की रिवायत इस देश के मीडिया में, तथाकथित मेन स्ट्रीम मीडिया में हम देखते हैं। दो मैं अपने, ये मेरे शब्द नहीं है जिन्होंने लिखे हैं, मैं उनका नाम मेरे सामने आएगा तो मैं नाम भी पढ़ूंगा, शायद राहुल जी हैं, वो लिख रहे हैं कि दो बॉलीवुड की हस्तियों की का दुर्भाग्यपूर्ण निधन होता है, परलोक गमन होता है, तो चौबीस अड़तालीस घंटे तक वे छाए रहते हैं पूरे उस मीडिया जगत में, टेलीविजन चैनलों पर। और जब पालघर में दो साधुओं की और उनके एक सहयोगी की निर्मम हत्या होती है तो हिंदुस्तान के मुख्य धारा के चैनलों में इक्का दुक्का दो तीन को छोड़कर कोई उसको जो न्यूनतम कवरेज मिलना चाहिए वह भी नहीं देता। ये मौन, इसकी क्या वजूहात हैं, इसके कारण क्या लगते हैं आपको?
देखिए, बिल्कुल सही बात है। अगर हम तुलना करें
जी।
अखलाक के मामले की, तबरेज के मामले की, तुलना करें पालघर के साधुओं की हत्या से, तो मीडिया का रिएक्शन बहुत ही चिंताजनक है, मीडिया का रिएक्शन बहुत ही भयावह है, मीडिया का मौन एक साजिश की तरफ इशारा करता है।
जी। हम्म हम्म।
अभी तक अखलाक अगर होते, तबरेज अगर होते, तो ये मीडिया उनके घर तक चली गई होती। किस प्रकार का घर है, किस प्रकार का परिवार है, मरने वाले की मृत्यु के बाद किस प्रकार का असर पड़ेगा, उनके बच्चे, उनका परिवार, लेकिन इन साधुओं का नाम तक मीडिया ने बताना जरूरी नहीं समझा। वो ड्राइवर जो गाड़ी चला रहा था, उसके घर तक कोई मीडिया का चैनल नहीं गया कि उसकी पत्नी की क्या स्थिति है, उसके बेटों की क्या स्थिति है। नेताओं के जाने की बात तो बहुत दूर की बात है, लेकिन वहीं मॉब लिंचिंग के नाम पर इस देश में कई ऐसे ऐसे घटनाएं भी हुई जहां बाद में पता लगा कि मॉब लिंचिंग हुई ही नहीं थी, लेकिन उससे पहले मीडिया ने हफ्तों हफ्तों तक उस घटना को चलाया, उस व्यक्ति के बारे में, उसके गांव के बारे में दिखाया, नेताओं की लाइनें ऐसे लोगों के घर में जाके लगती हुई दिखाई गई, करोड़ों रुपए के मुआवजाए मुआवजा देते हुए सरकारें दिखाई देने लगी। वो रिएक्शन यहाँ पर क्यों नहीं दिखा? ये बहुत बड़ा सवाल है। आखिर क्यों? जब तक सोशल मीडिया ने वीडियो नहीं दिखाया तब तक तो मीडिया इसको खबर भी मानने को तैयार नहीं थी। वो चुप्पी, वो एक बहुत दर्दनाक चुप्पी है और एक आपराधिक चुप्पी है। ये घटनाओं को अलग-अलग चश्मे से देखना, मेरे को लगता है कि इस देश में कम्युनल अगर कोई है तो हर घटना को अलग अलग धर्म के चश्मे से देखने वाली ये मीडिया और कुछ राजनीतिक पार्टियां असली कम्युनल हैं, क्योंकि वो धर्म देखकर डिसाइड करती हैं कि उनको गुस्सा आएगा कि नहीं आएगा, वो धर्म देखकर डिसाइड करती हैं कि आज आउटरीच करना है कि नहीं करना है, आज प्ले कार्ड पकड़ के खड़ा होना है कि नहीं होना है। तबरेज के मामले में अगर नसरुद्दीन शाह को इस देश में रहने से डर लगने लगता है तो आखिर पालघर के साधुओं की हत्या जो कि महाराष्ट्र में ही होती है, उसमें कोई रिएक्शन क्यों नहीं आता है? उसमें चुप्पी कैसे हो जाती है इन बड़े बड़े बॉलीवुड के कलाकारों की, तथाकथित बड़े बड़े इंटेलेक्चुअल्स की, मीडिया के बड़े बड़े नामी गिरामी लोग आखिर सन्नाटे में क्यों चले जाते हैं, खबर को दबाने की कोशिश क्यों करने लग जाते हैं? और अगर रिएक्शन भी करते हैं तो यही रिएक्शन करते हैं कि इस मामले में कुछ नहीं है, इस मामले में कोई रिएक्शन नहीं होना चाहिए। ये रिएक्शन उन लोगों के द्वारा आया जिन्होंने पंद्रह पंद्रह दिन तक लगातार ऐसे ही अन्य मामलों की, अगर वो अन्य धर्मों से जुड़े हों तो लगातार कवरेज दिखाई थी। मुझे लगता है यह आपराधिक मौन है। ये मौन एक षड्यंत्र की तरफ इशारा करता है कि इस देश में भगवाधारियों पर एक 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 विशेष धर्म के ऊपर अगर अत्याचार होगा तो आपराधिक चुप्पी करके और ध्यान भटका के तुरंत जनता के मन में उसका कोई दर्द या उस घटना का कोई एहसास होने ही ना दिया जाए। और ये केवल सोशल मीडिया की ताकत है कि आज पालघर के साधुओं के बारे में चर्चा भी हो रही है, वरना मेन स्ट्रीम मीडिया ने इस मामले को रफा दफा कर दिया था, इस मामले को दिखाने की भी आवश्यकता नहीं समझी थी। और सोशल मीडिया की ताकत के कारण मुख्यमंत्री महोदय को प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी पड़ी। सोशल मीडिया की ताकत के कारण आज इस जांच पे लोगों की नजरें भी हैं, लेकिन बिल्कुल मेन स्ट्रीम मीडिया का जो रवैया है वो संतोषजनक नहीं है, आपराधिक है और उनका मौन इस देश के लिए बहुत पीड़ादायक है और लोग उस मौन को देख रहे हैं।
कपिल जी, डॉक्टर नारंग की हत्या याद आ जाती है इस बात पर जब हम चर्चा करते हैं कि मीडिया कैसे दोगला चरित्र इस मामले में मुख्यधारा का मीडिया दिखाता रहा है, वो पहलू खान पर या अखलाक पर कैसे रिएक्ट करता है और डॉक्टर नारंग पर कैसे मौन हो जाता है, महाराष्ट्र में संतों की हत्या पर वो किस तरह से मौन हो जाता है। नित्यानंद स्वामी जी हैं हमारे साथी, वो महाराष्ट्र से देख रहे हैं, महाराष्ट्र से, और वो कह रहे हैं कि मैं महाराष्ट्र में रहता हूं। महाराष्ट्र का जो मराठी मीडिया भी है, वहां का जो स्थानीय मीडिया है, उसने भी पालघर पर लगभग लगभग मौन साधा हुआ है, हिंदी के कुछ अखबारों को छोड़कर, ऐसा नित्यानंद जी का कहना है, नित्यानंद स्वामी जी का। हिंदी के कुछ अखबारों को छोड़कर वहां भी सन्नाटा है। तो ये सन्नाटा कैसे टूटे, इस पर भी आपकी राय चाहूंगा। एक बात तो आपने कही कि सोशल मीडिया की ताकत इस, इस, इस पर प्रहार करने के लिए आवश्यक है, और क्या हो सकता है?
देखिए, ये सन्नाटा भी वामपंथ की जहरीली जड़ों के प्रभाव को दिखाता है। इस देश में वामपंथ जहां पर भी होगा, चाहे वो मीडिया में हो, चाहे वो यूनिवर्सिटीज और कॉलेजों में हो, चाहे वो अखबारों में बैठा हुआ हो, चाहे वो राजसत्ता में बैठा हुआ हो, और चाहे वो नक्सलवाद की जड़ों को कहीं ना कहीं सींचने का काम कर रहा हो, वामपंथ जहां भी होगा वहां पर भगवा के प्रति नफरत आपको देखने को मिलेगी।
जी।
और ये वामपंथ केवल पार्टी की बात नहीं है, वामपंथी सोच जो कि अन्य पार्टियों में भी बैठे हुए लोगों में दिखती है, जो कि मीडिया में बैठे हुए बड़े-बड़े नामों में दिखती है, जो एक दूसरे को इनाम देते हैं, एक दूसरे की पहचान बनाते हैं और एक दूसरे को बड़ा बनाकर एक दूसरे के ही ओपिनियन को महत्वपूर्ण दिखाने की कोशिश करते हैं। ये वामपंथी सोच जिस भी मीडिया घराने में होगी, वो मीडिया घराना आपको ऐसी घटनाओं पे चुप दिखाई देगा, वो मीडिया घराना ऐसी घटनाओं के सच को दबाने की कोशिश करता हुआ दिखाई देगा। और वही वहां पर भी हो रहा है। जिस भी मीडिया घराने में वामपंथी सोच हावी हो चुकी है, वो कभी भी भगवा साधुओं की हत्या के बारे में चर्चा भी नहीं करेगा। वो मॉब लिंचिंग जैसा शब्द इस्तेमाल करने से बच रहे हैं, जबकि उन्होंने एक एक व्यक्ति की हत्या अगर वो किसी अन्य धर्म की हो तो मॉब लिंचिंग कह कह के पूरी दुनिया में ढिंडोरे पीटे हैं। ऐसे कई विचारक हैं जिन्होंने इस देश में मॉब लिंचिंग होती है ऐसे लेटर लिख लिख कर अमेरिका में, ब्रिटेन में, यूरोप के कई देशों में साइन कर करके लेटर भेजे हैं कि देश में मॉब लिंचिंग हो रही है। वो सब पालघर पर मौन क्यों है? पालघर के साधुओं को श्रद्धांजलि तक देने की उन्होंने जरूरत क्यों नहीं समझी? आखिर इतना कहना कि पालघर की निष्पक्ष जांच होनी चाहिए, इतना कहना कि सोनिया गांधी हो या कोई भी राजनीतिक दल हो, वो पालघर के मुद्दे पर कम से कम अपनी अपनी सफाई तो पेश करे। जैसे एक बहुत बड़ा सवाल उठ रहा है पीटर प्रभु नाम के व्यक्ति का। ये पीटर प्रभु नाम के व्यक्ति जो है प्रदीप प्रभु के नाम से रहते हैं, पीटर इनका ओरिजिनल नाम है, इन्होंने अपना नाम परिवर्तन किया है।
जी।
ये पालघर की घटना से इनका क्या संबंध है? पालघर में इनकी संस्था क्या करती है? सोनिया गांधी जी की एनएसी जो बनाई गई थी यूपीए सरकार में, उसके ये सदस्य रहे थे और आज पालघर में जिन आरोपियों को पकड़ा गया है उनकी जमानत कराने के लिए ये और इनकी पत्नी सिराज, वो दोनों वहां पर जमानत कराने के लिए जा रहे हैं। वो दोनों वहां पर ये देखने के लिए जा रहे हैं कि कहीं पुलिस कोई पूछताछ में टॉर्चर तो नहीं कर रही है इन लोगों का, कोई कठोर पूछताछ तो नहीं की जा रही है, और ये सब बिल्कुल खुलेआम किया जा रहा है उनके द्वारा, उनकी संस्था के द्वारा। ये सवाल आखिर उठाए क्यों नहीं जा रहे? ये मीडिया इन सवालों को क्यों नहीं उठा रहा है? जो अखिल भारतीय संत समिति है, अखिल भारतीय संत समिति ने बाकायदा प्रेस रिलीज जारी करके स्वामी जितेंद्रानंद जी ने इनका नाम लेके ये बात बोली है कि सिराज बलसारा और प्रदीप प्रभु जो पीटर हैं, इनकी भूमिका की इस मामले में जांच होनी चाहिए, इनकी संस्था वहां पे क्या कर रही है इसकी वहां पे जांच होनी चाहिए।
जी।
ये सवाल उठने मीडिया में बहुत आवश्यक है। मेन स्ट्रीम मीडिया ने इस इस प्रेस रिलीज को न्यूज में दिखाना तक जरूरी नहीं समझा। ये है मीडिया का आपराधिक मौन, ये है उनकी सेलेक्टिव चुप्पी कि किस मामले पे बोलेंगे किस मामले पे नहीं बोलेंगे। मुझे लगता है पालघर का सच, पालघर के अंदर क्या हो रहा है, किस प्रकार के संगठन वहां पर एक्टिव हैं, किस प्रकार की वहां पर राजनीति पिछले कुछ वर्षों से की जा रही है, ये जानना बहुत जरूरी है। और पालघर की कोई भी जांच तब तक कंप्लीट नहीं मानी जाएगी तब तक जब तक पालघर के पिछले कुछ वर्षों में हुए सामाजिक और राजनीतिक बदलाव को उस रिपोर्ट में शामिल ना किया जाए, उसका सच इस देश को ना बताया जाए।
पालघर पालघर में क्या क्या घटित होता रहा है पिछले कुछ वर्षों या कुछ दशकों में, वहां के वहां पर किस तरह के लोग सक्रिय रहे हैं, उन्होंने वहां के आदिवासी समाज में किस तरह की विघटनकारी सोच को बढ़ावा देने की कोशिश की है, उसकी तह में जाना आवश्यक है। कपिल जी, आप ये कह रहे हैं, मैं यहां पर आपको रोक कर एक बात पूछना चाहूंगा कि जैसे आपने पीटर प्रभु कितना प्रभु कहने से कितनी पावन सी भावना आती है, लेकिन किन दैत्यों किन राक्षसों के बचाव में वो अपनी पत्नी के साथ लगे हुए हैं। जैसे पीटर प्रभु को लाइमलाइट में कह लीजिए वो आ गया है, पहचान लिया गया है, उसको शेम या डिफेम करने का प्रयास भी आ, कम से कम सोशल मीडिया पर तो कुछ लोग कर रहे हैं। ऐसे ही मीडिया में ऐसे कैरेक्टर्स, मीडिया के कुछ ऐसे लोगों या प्लेटफॉर्म्स को नाम लेना चाहेंगे क्या कपिल जी आप, जो व्यवहार में ऐसा दोगलापन दिखाते रहे हैं, उनको उनको घेरना चाहेंगे क्या, उन पर आ, हल्ला बोलना चाहेंगे क्या? क्या ऐसा करने की आवश्यकता नहीं है कि नाम लेकर के पुकारा जाए कि भैया ये तुम क्या कर रहे हो?
नाम लेके बिल्कुल बोला जाना चाहिए और मुझे लगता है देश ने नाम लेके बोलना शुरू कर दिया है।
जी।
मैं आपको दो दिन पहले की अपनी ट्वीट के बारे में बताता हूं। मैंने इंडिया टुडे के राजदीप सरदेसाई से ट्वीट करके यह सवाल पूछा, क्योंकि राजदीप सरदेसाई ने एक ट्वीट किया और उस ट्वीट में यह लिखा कि गौतम नवलखा जैसे लोगों को, एक्टिविस्टों को छुटवाने की जरूरत है, समाज को इकट्ठा होकर गौतम नवलखा के समर्थन में आना चाहिए।
जी। जी।
तब हमने गौतम नवलखा का एक वीडियो डाला, जिस वीडियो में गौतम नवलखा ये कह रहा है कि देश के खिलाफ हथियार उठाकर सत्ता के खिलाफ हथियार उठाने की जरूरत है, माओवादियों को बड़े बड़े हथियार मिलने चाहिए, अहिंसा की बात करना जो है वो बेवकूफी होगी, इस देश में सत्ता के दम पे माओवादियों को अपनी सत्ता स्थापित करनी होगी हिंसा के दम पे।
हम्म हम्म।
ये गौतम नवलखा का वीडियो है। ये वीडियो डालकर मैंने राजदीप सरदेसाई से ये पूछा कि जब तुम गौतम नवलखा को एक्टिविस्ट बोल रहे हो, जब तुम कह रहे हो कि गौतम नवलखा को छूटना चाहिए, तो क्या तुम इस आइडियोलॉजी का समर्थन नहीं कर रहे खुलेआम?
जी।
क्या? और आपको एक और बात बताऊंगा, गौतम नवलखा जैसे व्यक्ति का मीडिया में राजदीप सरदेसाई जैसे लोग समर्थन करते हैं और कोर्ट में उनके लिए अभिषेक मनु सिंघवी वकील बन के खड़े हो जाते हैं।
और ये ही गौतम नवलखा जैसे व्यक्ति हैं जिनके ऊपर केस क्या चल रहा है? केस चल रहा है भारत के प्रधानमंत्री की हत्या की प्लानिंग करने का।
जी।
मुझे ये लगता है कि इस देश के प्रधानमंत्री की हत्या की प्लानिंग करने वाले को एक्टिविस्ट कह के छुटाने वाले पत्रकार देश के बड़े बड़े मीडिया चैनलों के प्रमुख बनकर बैठे हुए हैं और बेशर्मी के साथ ट्वीट करते हैं और बयान देते हैं कि ऐसे व्यक्ति को छोड़ देना चाहिए। देश के बड़े बड़े राजनीतिक पार्टियों के नेता वकील बन के उनको छुटाने के लिए कोर्ट में जाके खड़े हो जाते हैं। बिल्कुल उनका नाम लेना चाहिए। उसमें राजदीप सरदेसाई का नाम आएगा, उसमें बरखा दत्त जैसे लोगों का नाम आएगा, उसमें प्रशांत भूषण और हर्षमंदर जैसे लोगों का नाम आएगा जो कोर्ट में जाके आतंकवादियों के लिए और नक्सलवादियों के लिए खड़े होते हैं। आज दिल्ली के दंगों में कौन पकड़ा जा रहा है?
जी।
दिल्ली के दंगों में जो ताहिर हुसैन पकड़ा जा रहा है, जो शर्जील इस्लाम पकड़ा जा रहा है, जो उमर खालिद के ऊपर मामला चल रहा है, इनको आखिर हीरो कौन बना रहा था? यही मीडिया के लोग इनको नायक की तरह प्रस्तुत कर रहे थे। यही वकील इनके लिए आज भी कोर्ट में जाके खड़े होने जा रहे हैं। इनके लिए पिटीशन दायर की जा रही है। जो खुलेआम देश की राजधानी में हथियार फैलाते हुए, दंगे फैलाते हुए पकड़े जा रहे हैं, उनको बचाने की कोशिश करने वाला ये पूरा वर्ग, जिसको हम इकोसिस्टम कहते हैं, जिसको हम लेफ्टिस्ट वामपंथी गैंग कहते हैं, जिसको हम नकली लिबरल, नकली सेकुलर लोगों का जमावड़ा कहते हैं, ये एक इकोसिस्टम इस देश में बन चुका है।
जी।
और इस इकोसिस्टम के लोगों के नाम मुझे लगता है देश की जनता जानने भी लगी है, पहचानने भी लगी है। और पालघर के अंदर जो रिएक्शन हुआ उन लोगों का, पालघर की घटना को जिस प्रकार से दबाने की कोशिश की गई, वो इस इसी इकोसिस्टम की कार्रवाई है। और मुझे बड़े आक्रोश के साथ ये कहना जरूरी लगता है कि बार बार उनका नाम लेके एक्सपोज करना जरूरी है, बार बार ये सत्य बताना जरूरी है कि इस देश में देश की जनता को हर एक घटना को दो नजरियों से दिखाने की कोशिश की जा रही है। और इसमें जो इस देश का बहुसंख्यक समाज है उसको कहीं ना कहीं नजरअंदाज करने की बहुत ही आपराधिक कोशिश पूरे के पूरे इस नकली सेकुलर, नकली लिबरल गैंग के द्वारा की जा रही है।
कपिल जी,
इनके हृदय में दर्द भी धर्म देखकर होता है, इनके अंदर का आक्रोश भी धर्म देखकर निकलता है और ये प्रधानमंत्री की हत्या की कोशिश करने वाले तक को एक्टिविस्ट कह के छुटाने की खुलेआम बयान जारी कर सकते हैं। इस हद तक इनकी बेशर्मी बढ़ चुकी है।
कपिल जी, जितेंद्र शर्मा हमारे एक मित्र हैं, वो लिख रहे हैं Facebook पर कि अगला पालघर दिल्ली हो सकता है। दिल्ली की जो जमीनी स्थितियां हैं उनको लेकर बहुत चिंतित होने की आवश्यकता है। उनकी इस टिप्पणी का निष्कर्ष ये निकलता है। आप दिल्ली रहते हैं, दिल्ली में सियासत करते हैं, दिल्ली की आपकी समझ क्या इस तल्ख टिप्पणी के साथ सहमत है?
देखिए, अगला पालघर कहीं भी हो सकता है। अगर हम चुप रहे, सन्नाटे में रहे, अगर हमने सही जवाब सवाल नहीं उठाए, सही जवाबों को जानने की कोशिश नहीं की। दिल्ली में पिछले तीन चार महीने में जो हुआ, सीएए विरोधी आंदोलन के नाम पर देश को तोड़ने की बातें की गई, देश को जलाने की बातें की गई, खुलेआम घोषणा की गई, उसके बाद बसें जलाई गई। जेएनयू और जामिया में जिस प्रकार का जहरीला वातावरण तैयार करने की कोशिश की गई और धर्म विरोधी और देश विरोधी जो नारे खुलेआम डंके की चोट पर लगाए गए, जिस प्रकार से सड़कों को बंद कर दिया गया, जिस प्रकार से दिल्ली के दंगों में हमने तैयारी देखी छतों के ऊपर रखे हुए पत्थर और पेट्रोल बम और गुलेलों की, उसको देखते हुए मुझे लगता है कि जितेंद्र शर्मा जी का जो दर्द है वो जायज दर्द है। लेकिन ये दिल्ली नहीं, ये देश में कहीं भी हो सकता है हो रहा हो, और हम कहीं ना कहीं नजरअंदाज करके बैठे हुए हों और घटना होने के बाद हमें समझ में आता है कि ये हो क्या रहा है। मुझे लगता है कि जागरूक रहना, अलर्ट रहना और सही सवाल पूछना किसी भी लोकतंत्र में सबसे आवश्यक है। सही सवाल पूछना, बिना डरे पूछना। जब दिल्ली में हमने डंके की चोट पे ये कहा कि हम दूसरा शाहीन बाग नहीं बनने देंगे, तो इसी पूरे इकोसिस्टम ने एक तरह से अपराधी है, आतंकवादी है, हत्यारा है, दंगाई है,
जी। एकदम एकदम हल्ला बोल दिया।
ऐसा करके पूरा दो हफ्ते तक कैंपेन चलाया। और आज भी जब असली दंगाई पकड़े जा रहे हैं, जिनके घरों से हथियार मिल रहे हैं, जिनके टेलीफोन से रिकॉर्ड मिल रहे हैं कि उन्होंने दंगों की प्लानिंग की, तो भी उनको छोड़ के ये जो गैंग है ये यही कहता है कि Kapil Mishra को क्यों नहीं पकड़ रहे, प्रवेश वर्मा को क्यों नहीं पकड़ रहे, अनुराग ठाकुर को क्यों नहीं पकड़ रहे। तो ये पूरा एक इकोसिस्टम बनाया हुआ है और इस गैंग के खिलाफ भी बोलना जरूरी है, इनका पर्दाफाश करना जरूरी है। और मुझे लगता है अपने युवाओं को, अपने बच्चों को ये सच बताना भी जरूरी है कि इस देश में पिछले सत्तर साल क्या हुआ है, इस देश में पिछले सत्तर साल किस प्रकार से एक सिस्टम हमारे ही धर्म और देश के खिलाफ खड़ा किया गया है। और मैं आपकी बात से पूरी तरह सहमत हूँ कि हमें नाम लेके एक्सपोज करना खुलेआम ये बहुत आवश्यक है और ये करने का समय आ गया है।
अब कपिल जी, एक बात, एक सवाल और पूछा है एक मित्र ने, राजेश जी ने, राजेश शर्मा, वे कहते हैं कि क्या अरविंद केजरीवाल भी उसी क्रम में कहीं लेफ्टिस्ट हैं? ये ये बहुत सारे लोग पूछते हैं, क्योंकि देश में जो वामपंथियों के काम करने की शैली है, वे भेस बदलकर भी बहुत स्थानों पर काम करते हैं, मिशनरी भी उसी अंदाज में काम करते हैं।
देखिए, मैं आपको एक बात कहना चाहता हूँ कि चाहे वो अरविंद केजरीवाल हो, चाहे वो लालू यादव के बेटे हों, चाहे वो मायावती जैसी पार्टी हो, चाहे वो लेफ्ट पार्टीज हों, चाहे वो कांग्रेस के कुछ लोग हों, ऐसा कोई भी व्यक्ति जो रिएक्शन देने से पहले सोचे कि पहले धर्म देख लूं, पहले वोट बैंक की राजनीति देख लूं, बोलना चाहिए कि नहीं बोलना चाहिए, मुआवजा देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए। दिल्ली के अल्पसंख्यक आयोग के चेयरमैन जफरुल इस्लाम ने जो बयान दिया जाकिर नाइक के समर्थन में, और उसके बाद ये भी बोला कि इस देश पे हमले होने चाहिए, अरब के देश के लोग आएंगे और इस देश पे हमले करेंगे, तो ऐसे व्यक्ति को आज तक पद से नहीं हटाया गया, ऐसे व्यक्ति पर आज तक मौन कायम करके रखा गया है।
जी। हम्म हम्म।
तो ये चुप्पी तो ये बताती है कि देश के खिलाफ कुछ भी होगा तो ये नेता चुप होकर तमाशा देखेंगे, इनको केवल अपने वोट बैंक की गंदी राजनीति से मतलब है, इनकी अपनी कोई आइडियोलॉजी नहीं है। लेकिन इन नेताओं से ऊपर जो असली लड़ाई है वो मुझे लगता है कि जो अर्बन नक्सल और इस्लामिक जिहादी, इनका जो नेक्सस बनता हुआ दिख रहा है सीएए विरोधी आंदोलन में या मीडिया के कुछ लोगों में, ये नेक्सस इस देश के लिए सबसे ज्यादा खतरनाक है। इसमें कुछ राजनेता भी आते हैं, इसमें पत्रकार भी आते हैं, इसमें यूनिवर्सिटी में बैठे लोग भी आते हैं, इसमें वो तथाकथित नकली छात्र नेता भी जो आते हैं, जो जनता के सामने कभी जनता के काम पे नहीं आते लेकिन भड़काने के लिए नजर आते हैं। इन सब लोगों को मिलाकर, और ये हथियारबंद नक्सलियों और आतंकवादियों का मौन समर्थन भी करते हैं, उनके लिए कोर्ट में भी पहुंच जाते हैं, उनके लिए पिटीशन भी दायर करते हैं। तो एक तरफ ये हिंसा का समर्थन करते हैं, हिंसा को बढ़ावा देते हैं, और दूसरी तरफ सवाल उठाने वाले, लोकतांत्रिक तरीके से सवाल उठाने वालों को भी चुप करने की कोशिश करते हैं। ये लामबंदी को एक्सपोज, आज ये लामबंदी एक्सपोज हो भी रही है, इनकी फंडिंग भी बंद है, इनकी कमर भी टूटी हुई है, और इनकी जो पीड़ा और डेस्परेशन है वो पूरे एंटी सीएए विरोधी आंदोलन में दिखाई दी है। मुझे लगता है कि ये सवाल बिल्कुल बोलने चाहिए। और जो अभी राकेश जी ने बोला दिल्ली के बारे में, या जितेंद्र जी ने बोला अरविंद केजरीवाल जी के बारे में, उन सबको भी ध्यान में रखते हुए देश में हर जगह हमें अलर्ट होना होगा, सजग होना होगा, और बार-बार मैं कहता हूं सही सवाल डंके की चोट पर हमें पूछने होंगे।
सही सवाल उठाते हैं अर्नब गोस्वामी, वो पूछते हैं कि सोनिया गांधी मौन क्यों हैं। सोनिया गांधी की बात अगर चलती है तो सोनिया गांधी की एनएससी में आपको पीटर दिखाई देते हैं, सोनिया गांधी के आसपास कहीं हर्ष मंदर भी मंडराते देखे गए होंगे। जब ऐसे किसी व्यक्ति पर या बड़े व्यक्ति पर कोई मीडिया हाउस, चाहे वो बड़ा या खूब देखे जाने वाला मीडिया हाउस भी क्यों ना हो, सवाल उठाता है तो उसको एकदम घो घेरना, घोटना, उसकी एक प्रक्रिया शुरू हो जाती है। इसका जवाब कैसे दे देश? अर्नब गोस्वामी को, कपिल जी पल भर के लिए रोकूंगा, अर्नब गोस्वामी जब एक ही प्रश्न करते हैं कि सोनिया गांधी जवाब दें, सोनिया गांधी मौन तोड़ें, तो अर्नब गोस्वामी पर चौतरफा हमले होते हैं, आपने भी माना, लेकिन उन हमलों से का सामना जब अर्नब कर रहे हैं तो देश में कौन-कौन उनके साथ खड़ा हुआ दिख रहा है?
बिल्कुल आपने सही कहा है, हर्ष मंदर भी उसी,
ये ये भी एक मूल्यांकन का विषय है। क्या मीडिया मीडिया के ऑर्गेनाइजेशंस खड़े हुए जो मीडिया की अभिव्यक्ति की आजादी के रक्षक बनते हैं?
बिल्कुल नहीं खड़े हुए, बिल्कुल नहीं खड़े हुए। और बल्कि एडिटर्स गिल्ड का या प्रेस काउंसिल का जो बयान आया वो बहुत ही शर्मनाक बयान था। जिस प्रकार की भाषा उसमें लिखी थी वो बहुत ही शर्मनाक भाषा थी। और मुझे लगता है कि इस देश में अर्नब गोस्वामी ने कोई बहुत बड़ा सवाल नहीं उठाया, बहुत ही साधारण सा सवाल उठाया कि सोनिया गांधी चुप क्यों है।
जी,
मेरे को लगता है कि शायद वो सवाल जो है वो चुप्पी कहीं ना कहीं पीटर प्रभु, प्रदीप प्रभु तक जाती, इसीलिए ये एकदम से इतना ज्यादा गुस्सा नजर आया, इसीलिए वो रिएक्शन नजर आया।
घबराहट है कहीं?
लेकिन आपने बिल्कुल सही, आपने बिल्कुल सही कहा कि अर्नब गोस्वामी को पुलिस पकड़ के लेके जाती है और मीडिया के वो बड़े बड़े नाम जो सहिष्णुता की बातें करते हैं, अभिव्यक्ति की आजादी की बातें करते हैं, मीडिया की आजादी की बातें करते हैं, जिनके लिए अचानक संविधान पे खतरा पैदा हो जाता है, वो चुप क्यों रह गए? उनमें से किसी ने भी आवाज नहीं उठाई, कोई कैंडल लेके जुलूस नहीं निकला। जबकि ये वो लोग हैं जो कनौजिया जैसे व्यक्ति तक के लिए आवाज उठाते हैं जब वो देशद्रोह की बात करता है और पुलिस पकड़ के लेके जाती है। तो, तो ये दोहरा रवैया बिल्कुल आपने सही कहा। लेकिन मैं एक चीज और कहना चाहता हूँ वीरेंद्र जी कि अर्नब एक पत्रकार या एक चैनल, लेकिन अगर ओवरऑल हम देखें इस देश के मीडिया को, तो ये जो चुप्पी पालघर में हमें देखने को मिली है, आज भी, आज भी जो चुप्पी है, जो मामले को कारपेट के नीचे दबाने की कोशिश है, जो सत्य को छुपाने की कोशिश है, कोई इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म वहां पे ना किया जाए, इस प्रकार की जो मीडिया एजेंसीज का काम है, ये, ये एक अपराध है और इसके बारे में बोलना बहुत जरूरी है।
जी।
मुझे ये लगता है कि इस देश की मीडिया बहुत ही सेलेक्टिव होकर रिएक्ट करती है, सेलेक्टिव होकर रिपोर्टिंग करती है और सेलेक्टिव होकर जानकारी देती है जनता को। इस सेलेक्टिव जर्नलिज्म से छुटकारे की जरूरत है और अर्नब ने एक छोटी सी कोशिश की है। मुझे लगता है कि सबको खुलकर ये कोशिश करनी होगी और मेन स्ट्रीम मीडिया अगर इस प्रकार से एक्सपोज होगी तो बहुत ज्यादा दिन तक मेन स्ट्रीम मीडिया की रेलिवेंस देश में रहेगी नहीं। अगर वो सही सवाल नहीं उठाएंगे, सही सवाल नहीं पूछेंगे, तो मुझे लगता है कि मेन स्ट्रीम मीडिया बहुत जल्दी महत्वपूर्ण नहीं रह जाएगी इस देश के लिए।
जी बिल्कुल, आपने ये बड़ी महत्वपूर्ण बात कही कि जब मेन स्ट्रीम मीडिया यूं अंधा होता दिखाई देगा, आंख मूंदता या मुंह फेरता दिखाई देगा, तो मेन स्ट्रीम मीडिया अपनी रेलेवेंस वो कहीं ना कहीं सोशल मीडिया के सामने खो सकता है। ये संकट क्रेडिबिलिटी का उसके सिर पर आएगा। अ, कपिल जी, एक बार फिर से आज के मूल विषय पर लौटते हैं। अ, अब तक की जो सामाजिक पड़ताल है उसमें से पालघर का वामपंथियों और ईसाई मिशनरियों द्वारा विषाक्त किया गया वायुमंडल वो संतों की निर्मम हत्या के लिए उत्तरदायी दिखाई देता है। यह भी दिखता है कि पुलिस मौन है तो कहीं ना कहीं वहां के जो पॉलिटिकल डिस्पेंसेशन है उसके दबाव में है। ऐसी स्थिति में जो व्याकुल हिंदुस्तानी है, जो आहत पीड़ित भारतीय है, जो आपके मेरे भीतर का संवेदनशील भारतीय है, उसका वो ये जानना चाहता है, उसके मन में ये प्रश्न फिर बहुत जोर से उठ रहा है कि सच्चाई कभी बाहर आएगी कि नहीं आएगी, और आएगी तो आखिर कैसे आएगी, उसके लिए हम आप करें तो क्या करें।
बिल्कुल सही बात है और ये सवाल बहुत जायज है। पालघर की जो दुखद घटना हुई है, जो निर्मम हत्या हुई है, उसका सच आखिर कैसे बाहर आएगा? और ऐसी अन्य घटनाएं, कितनी घटनाएं ऐसी हुई हैं जिनका सच बाहर आया ही नहीं है, या ऐसी अन्य घटनाएं जिनका सच भविष्य में बाहर आने से रोका जाएगा, उसको समझना बहुत जरूरी है। मुझे लगता है कि पालघर की एक निष्पक्ष जांच हो, पालघर की एक डिटेल रिपोर्ट देश के सामने पेश की जाए, पालघर के सामाजिक परिवर्तन की, पालघर के राजनीतिक परिवर्तन की, पालघर में वामपंथी संगठनों ने किस प्रकार की विचारधारा के बीज को बोया है, भोले भाले आदिवासियों को क्या कह के वहां पर बरगलाया जाता है, भड़काया जाता है, किस प्रकार का जहर हिंदू धर्म के खिलाफ और भारतीय संविधान और भारत की सरकार के खिलाफ नक्सलवादी मानसिकता के द्वारा वहां पर फैलाया जा रहा है, वो बार बार बताना जरूरी है। उसका सच देश के सामने लाया जाना जरूरी है। और मुझे लगता है कि पालघर की कोई भी रिपोर्ट उस सच के बगैर पूरी नहीं होगी। पालघर की जो भी जांच रिपोर्ट हो, वो पालघर के पिछले 10-15 साल के बैकग्राउंड को बताने वाली रिपोर्ट हो, पालघर में हो रहे बदलाव को बताने वाली रिपोर्ट हो, पालघर के सामाजिक राजनीतिक परिवर्तनों का कच्चा चिट्ठा खोलने वाली रिपोर्ट हो, उन संगठनों के डिटेल, उनका जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं, किस प्रकार की भाषा होती है, क्या पढ़ाया जाता है, उनके नेता कौन है, उनकी फंडिंग कहाँ से आती है, उनके तार कहाँ कहाँ के लोगों से जुड़े हुए हैं, भारत के संविधान के प्रति उनकी कितनी निष्ठा है, कितनी निष्ठा नहीं है, हिंदू धर्म के बारे में उनकी क्या मान्यताएं हैं और वो आदिवासियों को क्या बताते हैं, ये सब उस रिपोर्ट में आना जरूरी है। तभी ये पता लगेगा कि भगवाधारी सत्तर वर्ष के बूढ़े एक साधु के प्रति इतनी हिंसक भीड़ कैसे हो गई। तभी ये पता लगेगा कि क्यों इतनी निर्ममता से साधुओं की वहां पर हत्या की गई। तभी ये पता लगेगा कि आखिर पुलिस मौन क्यों रह गई। तभी ये पता लगेगा कि आखिर पुलिस वाले ने वो अपना हाथ छुटा क्यों लिया। तभी ये पता लगेगा कि आखिर राज्य सरकार के मुखिया की मजबूरी क्या थी जो मीडिया में आके पहले दिन ही क्लीन चिट देने की कोशिश की गई। ये सारे सवालों के जवाब तभी पता लगेंगे जब पालघर का पूरा सच किसी रिपोर्ट में दिया जाएगा, निष्पक्ष सच, और वो सच जो पालघर को धीरे धीरे इस देश से और इस देश की मुख्य धारा से और धर्म से अलग करने की कोशिश करता है।
कपिल जी, आज की इस चर्चा को इसके चरम, इसकी समाप्ति की तरफ ले जाने से पहले कुछ टिप्पणियां जो Facebook पर आई हैं उनको भी मैं शामिल करना आवश्यक समझता हूं, क्योंकि जो मित्र इस समय इस कार्यक्रम को देख रहे हैं, जो इसको शेयर करेंगे अपनी अपनी टाइमलाइन पर अपने मित्रों के साथ, वे भी आज की चर्चा में कुछ जो प्रश्न उठे हैं, जो गंभीर प्रश्न उठे हैं, उन सवालों को आगे बढ़ाने में उनकी अहम भूमिका होने वाली है। चंदन शर्मा लिख रहे हैं कि सर, अगर हिंदू समाज के लोग इस घटना को अच्छे से नहीं समझेंगे तो जरूर एक दिन फिर कश्मीर वाला हाल हो जाएगा। इसलिए मैं हिंदू समाज के सभी लोग से कहना चाहूंगा कि आप लोग एक साथ हो जाएं, नहीं तो आने वाले समय में हमें बहुत इस तरह की परेशानियों को झेलना पड़ेगा। ये चंदन शर्मा जी ने लिखा है। राहुल सिंह जी आपको और मुझे धन्यवाद कर रहे हैं आज के इस विमर्श के लिए। और नित्यानंद स्वामी जी ने एक बार फिर से जोर दे के ये कहा है कि पालघर में जो हुआ उसकी सच्चाई आनी ही चाहिए और अपराधी वो उनको सजा मिलनी चाहिए। अजय डांगे लिख रहे हैं, ऐसी अनेक घटनाएं देश में हुई हैं जिसमें सर्वोच्च न्यायालय ने स्वयं हस्तक्षेप किया, किंतु हिंदू हिंदू मानस को आहत करने वाली घटनाओं पर सुप्रीम कोर्ट की चुप्पी भी कष्ट देती है। इस पर भी कुछ कहेंगे क्या कपिल जी? बहुत सारे मामलों में स्वतः कोर्ट संज्ञान लेता है, हस्तक्षेप करता है।
देखिए ये सारे सवाल
इस मामले में कुछ अन्यथा सा आपको भी महसूस हुआ क्या?
देखिए ये सारे सवाल वही हैं जो बार बार हम सबके मन में उठ रहे हैं और ये सारे सवाल वही हैं जिनके कारण ये पीड़ा महसूस होती है कि कहीं ना कहीं क्या सिस्टम में बैठे ही कुछ लोग ही हमारे प्रति असंवेदनशील हो गए हैं क्या, निष्ठुर हो गए हैं क्या, क्या कठोर से कठोर अपराध भी उनको झकझोर नहीं पाता क्या, क्या कारण है कि कुछ मामलों में रिएक्शन अलग दिखाई देता है और कुछ मामलों में रिएक्शन अलग दिखाई देता है। ये सभी सवाल हम सबके दिल में हैं और ये सभी बहुत जायज़ सवाल हैं। मुझे ये लगता है कि इन सवालों के जवाब भी हम सबको पता है और इन सबके पीछे छुपा हुआ सच भी हम सबको पता है। बस आवश्यकता यह है कि हम इस सच को चुपचाप बैठकर ना स्वीकारें, बार बार इसको एक्सपोज करें, इसको बदलने की कोशिश करें और उन लोगों से सवाल बार बार पूछते रहें जो धर्म देखकर चुप हो जाते हैं, जो विषय देखकर निर्धारित करते हैं कि उन्हें गुस्सा आएगा कि नहीं आएगा। मुझे लगता है कि पालघर के जो हमारे सम्मानित श्रद्धेय साधु जनों की जो निर्मम हत्या हुई है, वो कहीं ना कहीं इतिहास में हम लोगों को झकझोरने वाला घटनाक्रम साबित होगा, एक बड़ा परिवर्तनकारी घटनाक्रम साबित होगा। मुझे ये लगता है कि इस घटना के बाद कुछ लोग स्वतः ही बदलेंगे, शायद उनके दिल में कहीं ना कहीं सच जगेगा, जो नहीं बदलेंगे उनको समाज बदलने पर मजबूर करेगा। और मुझे लगता है कि सत्य बहुत दिनों तक छुप नहीं, छुप के नहीं रह पाएगा। धर्म के प्रति साजिश करने वाले, राष्ट्र साजिश करने वाली जो शक्तियां हैं वो बहुत ज्यादा दिनों तक हावी रह नहीं पाएंगी, ये बिल्कुल निश्चित है। हम सबके मन में उमड़ते हुए सवाल और खुलकर पूछते हुए सवाल ये बता रहे हैं कि देश बदल रहा है, देश में जो लोग हैं वो अब सच बोल रहे हैं। और इसमें किसी एक धर्म की बात नहीं है, चाहे वो मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, जैन हो, बौद्ध हो या हिंदू हो, लेकिन लोगों का दोहरापन, लोगों का दोहरा रवैया किसी भी व्यक्ति को जो आंखें खोल कर बैठा है, दिमाग खोल कर बैठा है, उसको स्पष्ट दिखाई दे रहा है। और मुझे लगता है इसी सत्य को बार बार बोलने की जरूरत है। इन साधुजनों को, उनके ड्राइवर को, उनके सभी परिवार वालों को, उनको नमन, प्रणाम। ईश्वर उनके परिवार को शक्ति दे, साहस दे, इस असीम कष्ट से किसी प्रकार का वो सामना कर पाए, इस कष्ट का और उभर पाए उनका परिवार इन कष्टों से। और मुझे लगता है कि श्रद्धेय श्री कल्पवृक्ष गिरी जी और सुनील गिरी जी, उनका ये जो बलिदान हुआ है, ये कहीं ना कहीं झकझोरने वाला घटनाक्रम जरूर साबित होगा।
कपिल जी, मनोज कुलकर्णी जी, विशाल मोहन यादव जी, विवेक कुमार जी, राजू शर्मा जी, ऐसे बहुत सारे मित्र जो इस चर्चा में शामिल हुए, उन्होंने आपकी बेबाकी को, जिस बेबाकी से आपने आज सवालों के जवाब दिए, उसको सराहा है। चलते चलते, क्योंकि आप दिल्ली में बेस्ड हैं, दिल्ली की सियासत में आपका स्थान है बड़ा, दिल्ली से जुड़े दो प्रश्न, भले ही उनका सीधे आज के विषय से संबंध न हो, लोगों ने बार बार क्योंकि उसको कमेंट बॉक्स में उठाया है, तो मैं चाहूंगा उस पर चलते चलते टिप्पणी आप अवश्य कर दें। दिल्ली दंगों की जांच वो किस तरफ जा रही है, उस पर उसमें से क्या निकलता हुआ दिखाई दे रहा है?
देखिए, दिल्ली दंगों में जो सच सामने आ रहा है वो बहुत ही भयावह है।
जी।
सच ये सामने निकल के आ रहा है कि दंगों की लंबी तैयारी की गई थी। दंगों के पहले एक माहौल बनाया गया था पुलिस के प्रति नफरत का, भारत की सरकार के प्रति, राष्ट्र के प्रति नफरत का और धर्म के प्रति नफरत का एक माहौल पैदा किया गया। सीएए विरोधी आंदोलन से हिंसा की एक पृष्ठभूमि तैयार की गई, भड़काऊ भाषण दिए गए, लोगों को देश, सरकार, संसद, पुलिस, इनके प्रति नफरत एक समाज के मन में पैदा करने की कोशिश की गई और बड़ी तैयारी। जैसे कि अभी करावल नगर के एक स्कूल में, जहां पे स्कूल की छत से बम और पत्थर मिले थे, उसकी जांच में सामने आ रहा है कि देवबंद से पहले से आपराधिक गुंडे, हमलावर, दंगाई बुलाकर वहां पर रखे गए थे।
जी।
ताहिर हुसैन के घर से जो सामान मिला है वो बता रहा है कि कई दिनों की तैयारी की गई थी। जिस प्रकार से कांस्टेबल रतनलाल जी को और आईबी के अधिकारी अंकित शर्मा जी को मारा गया, निर्ममता से हत्या की गई, वो बता रहा है कि चुन चुनकर सरकार से जुड़े लोगों की हत्या करने की कोशिश की जा रही थी। जिस प्रकार से पेट्रोल पंप को भजनपुरा में चलाने की कोशिश की गई, वो ये बताता है कि निशाना लगाया गया था कि बड़ा विनाश, किन चीजों को जलाने से बड़ा विनाश हो सकता है। सड़कों को बंद करके घेर के दंगे करने की तैयारी थी। मुझे ये लगता है कि जाफराबाद में, चांदबाग में, सीलमपुर में जो किया जा रहा था वो बड़ी तैयारी का एक हिस्सा था। दिल्ली के दंगों की जांच ये बता रही है कि पुलिस के हाथ में जो भी कुछ लग रहा है, जो भी कुछ मीडिया में आ रहा है पुलिस के माध्यम से, उसे देखकर लग रहा है कि जेएनयू के, जामिया के तथाकथित छात्र नेता भी इसमें शामिल थे, आइसा के लोग भी इसमें शामिल थे, सीएए विरोधी आंदोलन में इसकी जड़ें तैयार की जा रही थी, हथियार दिल्ली के अंदर लाए जा रहे थे, बम बनाने की ट्रेनिंग लोगों को दी जा रही थी पेट्रोल से, पत्थरों से। और मुझे लगता है कि बड़ी हिंसा की एक तैयारी थी। बहुत ही भयावह सच दिल्ली दंगों से सामने निकल कर आ रहा है और हम लोगों को बहुत सजग रहने की जरूरत है, ये ध्यान देने की जरूरत है कि ना जाने कितने ताहिर हुसैन, कितने उमर खालिद, कितने शर्जील इस्लाम और कहीं ना कहीं छुपकर आज भी बैठे हुए होंगे।
और अभी जो ये ताजा जफरुल इस्लाम का मामला है, इस पर भी लोग लगातार टिप्पणी करने के लिए कह रहे हैं कि ये कौन सा, ये कौन सी सोच है जो भारत को धमकाना चाहती है, जो भारत में रहकर भारत को धमकी देती है, और वो भी आ, आ, किसी मिडिल ईस्ट के देशों की, और उनका उनका पालन कौन कर रहे हैं?
देखिए, इसमें हमें ये भी बिल्कुल जफर और जफरुल इस्लाम कौन है? जफरुल इस्लाम मिल्ली गैजेट के मालिक हैं, मिल्ली गैजेट चला रहे हैं, उनके लिखित चीजों को हजारों लोग पढ़ रहे हैं, उनको दिल्ली अल्पसंख्यक आयोग का चेयरमैन बनाया गया है। ऐसा व्यक्ति जिसकी इतनी जहरीली और आतंकी सोच हो, क्या वो अल्पसंख्यक जैन, अल्पसंख्यक सिख, अल्पसंख्यक ईसाई, अल्पसंख्यक बौद्ध, अल्पसंख्यक पारसी के साथ कभी न्याय कर पाएगा क्या? ऐसे व्यक्ति को आज तक भी नहीं हटाया गया, जबकि आज तो उनके ऊपर देशद्रोह के मामले में एफआईआर भी हो गई है, लेकिन आज भी वो अल्पसंख्यक आयोग का चेयरमैन बनकर बैठा हुआ है दिल्ली में, चुनकर बैठाया गया है, अपॉइंटेड है। तो मुझे ये लगता है कि बहुत ही गंभीर सवाल है, दिल्ली किस दिशा में जा रही है, दिल्ली की सरकार किस प्रकार की ताकतों को प्रश्रय दे रही है, संवैधानिक पदों पर बैठा रही है, खुलेआम झूठ फैलाने की, देश के खिलाफ भ्रम फैलाने की प्रश्रय दे रही है, ताकत दे रही है उन लोगों को, और उसके बावजूद, पकड़े जाने के बावजूद भी बेशर्मी के साथ उनका समर्थन कर रही है दिल्ली में बैठी सरकार। जफरुल इस्लाम उसके उदाहरण है, अमानतुल्लाह खान उसके उदाहरण है, ताहिर हुसैन जिसको लगातार आखिरी दम तक बचाने की पूरी कोशिश की गई, वो उसके उदाहरण है। और मुझे ये लगता है कि बिल्कुल ये जायज है कि हम कहीं ना कहीं बहुत चिंताजनक मोड़ पे दिल्ली में बैठे हुए हैं और हमें बहुत सजग रहने की जरूरत है।
Kapil Mishra जी, आज के विषय पर पालघर में संतों की हत्या, मीडिया का जो षड्यंत्रकारी मौन, इस पर आपने बहुत बेबाकी से आज की इस चर्चा में आ, हमारे सवालों के जवाब दिए। बहुत सारे मित्र जो सोशल मीडिया पर, फेसबुक पर खास तौर पर देख रहे थे, उनके प्रश्नों के भी आपने उत्तर दी और अपनी राय बड़ी स्पष्टता के साथ दी, जिसमें से एक बात यह निकल कर आती है कि पालघर का सच, हत्यारों को सजा मिलनी चाहिए, ये तो एक पक्ष है, लेकिन पालघर में इस हत्याकांड, इस जघन्य हत्याकांड की वजह बनी पृष्ठभूमि, उसकी तह में भी जाने की जरूरत है, किसी व्यापक जांच की जरूरत है।
बिल्कुल।
मैं इसमें यह कहूंगा, मुझे ये लगता है और मुझे लगता है कि आप भी इस पे सहमत होंगे कि कोई सोशल ऑडिटिंग भी होनी चाहिए, कोई सामाजिक पड़ताल भी होनी चाहिए। जो आपराधिक जांच हो रही है उसके अलावा सामाजिक संगठनों के सजग भारतीय नागरिकों का भी कोई दल ऐसा वहां जाना चाहिए जो वहां की परिस्थितियों पर जो वस्तुनिष्ठ तथ्य परक रिपोर्ट वो समाज के सामने लेकर आए, लोगों को जगाया जाए जिस रिपोर्ट के माध्यम से।
बिल्कुल होनी चाहिए, बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल, मैं आपसे पूरी तरह सहमत हूँ और इसके बगैर ये जांच अधूरी ही मानी जाएगी।
बहुत शुक्रिया कपिल जी, समय की सीमा समाप्त हो रही है। मित्रों, जो साथी आज हमारे साथ जुड़े, आप सबका आभार। विराम के बाद इस सभा के इस जो वार्ता है इसके लिंक को जरूर अपने अपने मित्र मंडली में साझा करिएगा और कल फिर एक नए मेहमान के साथ राष्ट्र के सम्मुख खड़े किसी ज्वलंत प्रश्न पर इसी अंदाज में चर्चा के लिए आप सबके सम्मुख, आप सबके सामने हम लोग हाजिर होंगे। कल तक के लिए मुझे वीरेंद्र सिंह चौहान को अनुमति दीजिए और मेरा और Kapil Mishra जी का साझा प्रणाम संयुक्त जय श्री राम स्वीकार करें और इसके साथ ही देते हैं आज की सभा को विराम।
नमस्कार। जय।